टेकनिक काउंसलिंग राउंड टू में जिन्वी बच्चों को कॉलेज मिल चुका है सबसे पहले आप सभी को रेश्वा अकेडमी तरफ से कॉंग्रेचुलेशन से आपका रिचल्ट सरकारी कॉलेज में अगर मिल गया है तो आप अब जाधा देर ना करें तुरंत जाके अप आप कॉलेज पर जाके भी देख सकते हैं चेक कर सकते हैं बाद में का मौका न रहे कि सबस्क्राइब बढ़िया नहीं मुझे पसंद नहीं है तो पैसा वापस जल्दी मिलता नहीं है फस जाएगा तो आप में तो कहुंगा आपको अगर वैसा कोई कॉलेज मिला है तो आप जिन वो चुब कॉलेज मिल चुका है और बतीस सो पचास जमा कर लेते हैं तो अपने नजदी की हेल्प सेंटर में हर जीले में बना हुआ है या जो कॉलेज मिला है वहां पर भी मरलब कहीं पर भी जा सकते हैं पूरे यूपी में जहां पर हेल्प सेंटर बना है अपना एडविशन ले सकते हैं एडविशन लेने के बाद आएंगे और दिये गए डेट में ही है ना क्योंकि 26-26-29 इसी में अपना बचा हुआ बैलेंस बैलेंस मतलब की जो भी सभी बाकी है 7370 आपको बहुत जल्द इसी में जमा करना है जब यह आप जमा कर लेंगे अगर नहीं जमा करते तो आपको सीट नहीं मिलेगा आपका सीट कैंसिल हो जागा निश्राउंड के लिए 7370 जमा करके आप जाएंगे और अपने में कॉलेज जहां पर आपको खालेज अलाट हुआ है जब आपका फीज जमा हो जाता है 7370 एक अपता बाद भी आप जाएंगे तो हो जाएगा तिन चार दिन बाद जाके अपना फाइनल एडिवीशन यानि एक बार कॉलेज पर रिपोर्ट करते हालां कि पढ़ाई भी बात में होगे एक बार आपको जाना जरूरी है जिनको कॉलेज नहीं मिला है और राउंड थ्री में करें और मैं आपको अलग से वीडियो लेकर आउंगा कि जिनको कॉलेज नहीं मिला है वो बच्चे क्या करेंगे तो आई होप आपको सारा चीज समझ में आ गया पहले 3550 जमां फिर क्लास जोईन कर लिए पढ़ाई शुरू कर दीजिए क्लासे रेगुलर चल रही है ना बारश और 99 रुपए में फोल कोर्स है बारश सब्जेक्ट जाओ जल्दी से जोईन करो और अपने समेश्टर के पढ़ाई को कंटीनिव करो